हम लोग बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स के बारे में, यानी कि मध्य प्रदेश में जो घटनाएं घटती रहती हैं ना, उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए अपने एग्जाम के, चाहे वो आपका MPPSC हो या आप देखते हैं कि शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, कांस्टेबल के लिए पुलिस के लिए होता रहता है, दरोगा के लिए होता रहता है, जेल प्रहरी के लिए, पटवारी के लिए होता रहता है। इस तर, इस तरह की आप देखें तमाम एग्जाम आपके राज्य में होते हैं। और अभी तक आपने देखा है कि पिछले जो भी मंथ रहे हैं, 2022 के हों या 2023 के हों, सभी के बारे में हम लोगों ने बात की हुई है, सभी को कवर किया हुआ है। तो Madhya Pradesh monthly current affairs के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसी में सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी। और आज की इस क्लास में हमें अप्रैल 2023 में जो घटनाएं घटी हैं उन्हें देखना है, उनका एक ओवरव्यू लेना है, जो आपकी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण पॉइंट होंगे उनको देखना है। एक बार आप लोग मध्य प्रदेश को देख लीजिए। ये देखिए हमारा प्यारा भारत है, और भारत में आप देखें अगर पड़ोसियों को तो आपको देखने को मिलेगा, ये पड़ोसियों में आप देखिए पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, ये आप देखिए चाइना लगा हुआ है, नेपाल है, ये भूटान है, बांग्लादेश है, म्यांमार है। और जलीय सीमा हमारी श्रीलंका से भी लगती है, पाक जलडमरू हो, मन्नार की खाड़ी हो, ठीक है। और ये बीच में आपको मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा, इसी लिए तो आप लोग इसे मध्य प्रदेश कहते हैं और इसे हृदय प्रदेश भी कहते हैं आप लोग। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। आगे चलकर 1 नवंबर सन 2000 में इसी से अलग करके छत्तीसगढ़ को राज्य बनाया गया था। और पहले क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य आपका मध्य प्रदेश ही हुआ करता था। अब आप देखेंगे कि आपका राजस्थान पहले पर है और मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर आता है। यहाँ विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में आप देखेंगे तो आपकी कितनी सीटें हैं, 11 सीटें हैं। लोकसभा में 29 सीटें देखने को मिलेंगी। सबसे उत्तर में आप देखिए मुरैना, सबसे दक्षिण में बुरहानपुर, सबसे पश्चिम में सिंगरौली और सबसे सबसे पश्चिम में आपका अलीराजपुर और सबसे पूर्व में सिंगरौली है। और जो मानक समय रेखा है ना, ये सिंगरौली से होकर जाती है। और सब जो कर्क रेखा है वो भी आप देखते हैं कि मध्य प्रदेश से होकर जाती है। इसमें अप्रैल में अगर हम लोग पहली घटना देखें तो 4 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक हुई है और जिसमें मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में 730 पीएम श्री स्कूलों की स्थापना का अनुसमर्थन किया है। अब आप देखिए जब बैठक होगी तो कुछ तो निर्णय लिए जाएंगे। और प्रदेश के प्रदेश प्रत्येक विकास खंड में अधिकतम 2 स्कूल, 313 विकास खंडों में दो छह सौ 26 और बावन जिलों के नगरीय निकायों में 104 स्कूल, इस तरह अधिकतम 730 स्कूलों को पीएम श्री स्कूल के रूप में चिन्हित किया जाएगा। और चिन्हित स्कूलों में एक प्रारंभिक शिक्षा कक्षा पहली से आठवीं और एक विद्यालय उच्चतर माध्यमिक शिक्षा के लिए संचालित होगा। पीएम श्री स्कूल की लागत आप देखें साठ अनुपात चालीस के अनुपात में केंद्र और राज्य द्वारा वहन की जाएगी। और सभी 730 पीएम श्री स्कूलों पर प्रतिवर्ष दो सौ सतहत्तर करोड़ चालीस लाख चालीस लाख रुपए का व्यय भार आएगा। और जिसमें से आप देखें राज्यांश राज्यांश 110 करोड़ छियानवे लाख रुपए प्रतिवर्ष होगा। और यह परियोजना पांच वर्ष की है और इस अवधि में आप देखिए पाँच सौ चौवन करोड़ अस्सी लाख रुपए का व्यय भार राज्य सरकार पर आएगा। योजना के पांच वर्ष बाद इसका संचालन पूरी तरह राज्य सरकार द्वारा किया जाएगा। और पीएम श्री स्कूल में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के प्रावधानों के समग्र रूप से अनुपालन के साथ शिक्षा की गुणवत्ता, समानता और शिक्षा सुविधा की पहुंच का समावेश किया जाएगा। और ये स्कूल अन्य विद्यालयों के लिए उदाहरण के रूप में प्रस्तुत भी होंगे। और आप लोगों को एक और बात मालूम होनी चाहिए कि कई ऐसे विकसित देश हैं जहां देखिए स्वास्थ्य और शिक्षा पूरी तरह से फ्री रखी जाती है, ठीक है। फिर आप देखेंगे ये अगली खबर, चार अप्रैल 2023 को ही Madhya Pradesh power generating company के संजय गांधी ताप विद्युत गृह बीर सिंहपुर में ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में कुल आठ हज़ार सात सौ अंठावन दशमलव आठ मिलियन यूनिट विद्युत उत्पादन के साथ चौहत्तर दशमलव छह प्रतिशत प्लांट लोड फैक्टर अर्जित कर विद्युत गृह बीरसिंहपुर के इतिहास में सर्वाधिक विद्युत उत्पादन और सर्वोच्च पीएलएफ अर्जित करने का रिकॉर्ड बनाया है। और आप देखेंगे इस इससे पूर्व इस विद्युत गृह ने 2018-19 में कुल आठ हज़ार छह सौ अस्सी दशमलव सात मिलियन यूनिट विद्युत उत्पादन और चौहत्तर प्रतिशत पीएलएफ अर्जित किया गया है। और संजय गांधी ताप विद्युत गृह बीरसिंहपुर की पांच इकाइयों का वित्तीय वर्ष 2022-23 में कुल विशिष्ट तेल खपत जीरो दशमलव पचपन मिलीलीटर प्रति यूनिट और संयंत्र सहायक खपत आप देखें ऑक्सिलरी कंजम्पशन आठ प्रतिशत रही है। और याद रहे संजय गांधी राष्ट्र संजय गांधी ताप विद्युत गृह में 210 मेगावाट क्षमता की चार और 500 मेगावाट क्षमता की एक इकाई है। और 210 मेगावाट क्षमता में चार इकाइयां क्रमशः सात अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे, छब्बीस मई उन्नीस सौ चौरानवे, एक सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे, एक अप्रैल दो हज़ार को सन 2000 को क्रियाशील हुई थी। और 500 मेगावाट की इकाई क्रम क्रमांक पाँच सत्ताईस अगस्त 2008 को क्रियाशील हुई थी। और इस विद्युत गृह की कुल स्थापित उत्पादन क्षमता 1340 मेगावाट है, 1340 मेगावाट। और संजय गांधी ताप विद्युत गृह बीरसिंहपुर की 500 मेगावाट की क्षमता की इकाई ने भी वित्तीय वर्ष 2022-23 में कुल तीन हज़ार नौ सौ सत्ताईस दशमलव छह मिलियन यूनिट विद्युत उत्पादन और नवासी दशमलव सात प्रतिशत पी एल एफ अर्जित करते हुए अभी तक का सर्वाधिक विद्युत उत्पादन और सर्वाधिक पी एल एफ अर्जित करने का रिकॉर्ड कायम किया है। और इस इकाई की कुल विशिष्ट तेल खपत जीरो दशमलव चौबीस मिलीलीटर प्रति यूनिट रही है। यह अभी तक की न्यूनतम तेल खपत है, सबसे कम, ठीक है।
इसमें आप देखेंगे 5 अप्रैल 2023 को नई दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में भवन में आयोजित पद्म पुरस्कारों द्वितीय संस्करण में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मध्य प्रदेश की तीन विभूतियों को वर्ष 2023 के लिए पद्म श्री पुरस्कार से सम्मानित किया है। ये पद्म श्री आप देखेंगे उन्नीस सौ चौवन में शुरू किए गए थे, उन्नीस सौ चौवन में। राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल में आप देखिए नागरिक अलंकरण समारोह के दूसरे चरण में 2023 के लिए तीन पद्म विभूषण, चार पद्म भूषण और सैंतालीस पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। और कला के क्षेत्र में रमेश परमार, श्रीमती शांति परमार और चिकित्सा के क्षेत्र में डॉक्टर मुनेश्वर चंद्र डाबर को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। झाबुआ के कलाकार दंपति दंपति रमेश परमार और श्रीमती शांति परमार पिछले तीन दशकों से झाबुआ की सुप्रसिद्ध जनजाति गुड़िया और पारंपरिक जनजातीय परिधान के निर्माण में लगे हुए हैं। और जबलपुर के चिकित्सक डॉक्टर डावर किफायती इलाज से समाज में के कमजोर वर्गों के लिए लोगों की सेवा कर रहे हैं। तो इसके लिए इन्हें मिला है, ये आप लोग स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। अगली खबर आप देखिए 5 अप्रैल 2023 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शहडोल जिले के ग्राम बहेरिया में 116 करोड़ 78 लाख रुपए की लागत से हिरवार सूक्ष्म सिंचाई परियोजना का लोकार्पण किया है। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि शहडोल जिले के हिरवार सूक्ष्म सिंचाई परियोजना से सैंतीस ग्रामों में किसानों की सात हजार चार सौ इक्यासी हेक्टेयर भूमि में सिंचाई सुविधा का विस्तार होगा और जिससे किसानों की जिंदगी बदलेगी और उनके खेत लहला उठेंगे, यानी कि फायदा होगा। और इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने शहडोल जिले की व्यवहारी में तीन सौ सत्ताईस दशमलव इक्यावन करोड़ लागत करोड़ रुपए की लागत से भन्नी भन्नीरी ये आप देखिए बेहद सूक्ष्म दबाव सिंचाई परियोजना का शिलान्यास किया है। और मुख्यमंत्री ने केंद्र और राज्य सरकार द्वारा किसानों के हित में अनेक योजनाएं संचालित की जा रही हैं। किसानों के खेत तक पानी पहुंचाने के लिए बड़े पैमाने पर कार्य हो रहा है और प्रदेश में सिंचाई का रुकबा रकबा नियंत्रण बढ़ रहा है। अगली खबर आप देखिए छह अप्रैल 2023 को प्रबंध संचालक मध्य प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड एवं मुख्य कार्यपालन अधिकारी संत रविदास हस्तशिल्प विकास निगम अनुभा श्रीवास्तव ने बताया कि केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय की industry promotion and internal trade द्वारा मध्य प्रदेश के छह उत्पादों, पांच आप देखें, पांच आप देखें हस्तशिल्प उत्पाद और एक उद्यानिकी उत्पाद को जीआई टैग मिला है। और छह उत्पाद में डिंडोरी की गोंड पेंटिंग, ग्वालियर का कारपेट, उज्जैन की बाटिक प्रिंट, जबलपुर भेड़ाघाट का स्टोन क्राफ्ट, बालाघाट की वरासियूनी की साड़ी और रीवा के सुंदर रजा अहम शामिल है इसमें। और याद रहे यह पहला अवसर है जब एक साथ प्रदेश के इतने उत्पादों को जीआई टैग प्रदान किया गया है और साथ ही प्रदेश में जीआई टैग प्राप्त उत्पादों की संख्या 19 हो गई है। और जीआई टैग यानी कि जियोग्राफिकल इंडेक्स एक प्रकार का लेबल होता है जिससे किसी प्रोडक्ट को विशेष भौगोलिक पहचान दी जाती है जो केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय द्वारा दिया जाता है। उन्होंने कहा कि नाबार्ड टेक्सटाइल कमेटी और वस्त्र नाबा मंत्रालय के सहयोग से राज्य सरकार ने कुटीर और ग्रामोद्योग विभाग के साथ स्थानीय उत्पादकता संस्थाओं के समन्वय से यह सफलता प्राप्त की है। ये आप देखिए डिंडोरी की गोंड पेंटिंग हो गई, आप लोगों को दिखाई दे रही है अपनी स्क्रीन पर। ये आप देखेंगे ये ग्वालियर का कारपेट हो गया, देखिए ये आप देखेंगे कि क्या उज्जैन की वाटिक प्रिंट हो गया, ये आप देखेंगे कि जबलपुर भेड़ाघाट का स्टोन क्राफ्ट हो गया, ये आप देखिए बालाघाट की वरासियोनी की साड़ी हो गई, और ये आप देखेंगे रीवा का सुंदरजा आम हो गया। अगली खबर आप देखिए 8 अप्रैल की है। 8 अप्रैल 2023 को केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने मध्य प्रदेश के छतरपुर के महा महलान गेट स्थित पुराने तहसील भवन में दिव्यांगजनों को के कौशल विकास, पुनर्वास और अधिकारिता के लिए समग्र क्षेत्रीय केंद्र की सेवाओं का उद्घाटन किया है। और कार्यक्रम में डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने कहा कि यह सीआरसी नवाचार और शिक्षा का एक केंद्र बनेगा और दिव्यांगजनों के लिए बेहतर और गुणवत्तापूर्ण जीवन को संभव बना संभव बनाने हेतु जनशक्ति और अनुसंधान संबंधी जरूरतों को पूरा करेगा ताकि दिव्यांगजन समाज के विकास में योगदान कर सकें। और उन्होंने कहा कि दिव्यांगजनों के पुनर्वास से संबंधित विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े विशेषज्ञों को एक छत के नीचे लाकर समृद्ध सेवाओं की त्वरित आपूर्ति सुनिश्चित कर छतरपुर और उसके आसपास के इलाकों में विभिन्न प्रकार की दिव्यांगता से ग्रसित व्यक्तियों के समक्ष समाज में पेश आने वाली कुछ सबसे कठिन चुनौतियों से निपटने की भी योजना है। और आप देखेंगे कि समारोह में भारत सरकार के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय में सचिव राजेश अग्रवाल ने कहा कि यह नया सीआरसी दिव्यांगजनों को आवश्यक सेवाएं प्रदान करेगा और मध्य प्रदेश राज्य में मानव संसाधन विकसित करने में मदद करेगा। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा छतरपुर जिले में प्रदान की गई दो हेक्टेयर भूमि पर सीआरसी छतरपुर के भवन निर्माण भी शीघ्र शुरू किया जाएगा। और यह नया सीआरसी दिव्यांगजनों के लिए कौशल विकास प्रशिक्षण आयोजित करने के अलावा दिव्यांगता की 21 श्रेणियों के लिए पुनर्वास सेवाएं प्रदान करेगा और दिव्यांगजनों के लिए सहायता उपकरणों और यूनिवर्सल आइडेंटिटी यूडीआईडी कार्ड वितरित करने के लिए शिविर आयोजित करने का प्रयास किया जाएगा। यह कार्ड पूरे देश में मान्य होगा और सुगम भारत अभियान की दिशा में नई पहल की जाएगी। यह अभियान दिव्यांगजनों को सार्वजनिक सार्वभौमिक पहुंच प्रदान करने हेतु देश भर में जारी है। और आप देखेंगे कि सीआरसी छतरपुर छतरपुर द्वारा दिव्यांग छात्रों को बिना किसी बाधा के अपनी शिक्षा जारी रखने के लिए वित्तीय सहायता और छात्रवृत्ति भी प्रदान की जाएगी। और भोपाल, अहमदाबाद और नागपुर स्थित सीआरसी के अलावा सीआरसी छतरपुर का प्रशासनिक नियंत्रण भारत सरकार के सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग के तहत मुंबई स्थित Ali Yavar Jung Jung National Institute of Speech and Hearing Disabilities Y J N I S H D के पास है। चलिए अगली खबर आप देखते हैं, ये क्या कह रही है। ये 9 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक के मैसूर में प्रबंधन प्रभावशीलता मूल्यांकन के पांचवें दौर की सारांश रिपोर्ट जारी की, जिसमें देश के इक्यावन टाइगर रिजर्व में पांच टॉप टाइगर रिजर्व में सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को द्वितीय और कान्हा रस रिजर्व को आप देखिए पांचवा स्थान मिला है। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को दूसरा और कान्हा रिजर्व को पांचवा मिला है।
और याद रहे पहले स्थान पर के, केरल का पेरियार टाइगर रिजर्व रहा है, उसका प्रबंधन प्रभावशीलता मूल्यांकन स्कोर चौरानवे दशमलव अड़तीस रहा है। वहीं दूसरे स्थान पर मध्य प्रदेश का सतपुड़ा टाइगर रिजर्व और तीसरे स्थान पर कर्नाटक की बांदीपुर टाइगर रिजर्व रहा है। दोनों का प्रबंध प्रभावशीलता मूल्यांकन स्कोर तिरानवे दशमलव अठारह रहा है परसेंट। इसके अलावा मध्य प्रदेश के बालाघाट के कान्हा टाइगर रिजर्व को पांचवा और सिवनी के पेंच टाइगर रिजर्व को आठवां रैंक मिली है। और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को यह रैंक बेहतर प्रबंधन कार्य, बेहतर टीम के चलते प्राप्त हुआ है। और इस रिपोर्ट में वर्ष 2022 में अधिसूचित Ramgarh Vishdhari tiger reserve Rajasthan, Ranipur tiger reserve Uttar Pradesh को शामिल नहीं किया गया है। और वर्तमान में देश में कुल तिरपन टाइगर रिजर्व हैं। और याद रहे कि प्रबंधन प्रभावशीलता मूल्यांकन थर्ड पार्टी असेस असेसमेंट और जो चार साल में एक बार अपने सर्वे का आकरण आंकड़े जारी करते हैं। सर्वे में मूल्यांकन टीम दस्तावेजों, जमी, जमीनी कार्य, फील्ड स्टाफ और हितधारकों के साथ बातचीत, वन्य जीवों की वृद्धि और सुरक्षा और प्रबंधन प्रणालियों के स्तर का मूल्यांकन भी करती है। समुदाय पर्यटन को सुव्यवस्थित करना, पार्क और जानवरों दोनों के लिए बेहतर बुनियादी ढांचे के साथ सक्रिय वन्यजीव प्रबंधन कुछ ऐसे ही मापदंड हैं जिनके आधार पर पार्क को आंका जाता है। और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व की बात करें तो नर्मदापुरम जिले में इस सतपुड़ा टाइगर रिजर्व 2130 वर्ग किलोमीटर में फैला है। यह डेक्कन बायो जियोग्राफी के क्षेत्र का हिस्सा है। अभूतपूर्व प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर यह देश की प्राचीनतम वन संपदा है जो बड़ी मेहनत से सजोकर रखी गई है। हिमालय क्षेत्र में पाई जाने वाली वनस्पति की कुछ प्रजातियां और दक्षिण के वनों में पाई जाने वाली कुछ प्रजातियां सतपुड़ा टाइगर रिजर्व के वन में भी भरपूर पाई जाती हैं। कुछ प्रजातियां जैसे कीटभक्षी, घटपर्णी, बांस, हिसालू, दारू, हल्दी सतपुड़ा हिमालय दोनों जगह मिलते हैं। और सतपुड़ा की पहाड़ी श्रृंखला में 1500 से आप देखें 10,000 वर्ष पुराने 50 शैलाश्रय हैं से हैं और प्राकृतिक महत्व के साथ इनका पुरातात्विक महत्व भी है। इस प्रकार सतपुड़ा टाइगर रिजर्व देश के मध्य क्षेत्र के इकोसिस्टम की आत्मा है। और आप देखेंगे कि यहाँ अकाई वट, जंगली चमेली जैसी वनस्पतियां भी हैं जो अन्यत्र नहीं या बहुत कम पाई जाती हैं। वनस्पतियों के अतिरिक्त चौदह ऐसे वन्य जीव हैं जिनका जीवन आज खतरे में है, फिर भी यहाँ उनका रहवास बना हुआ है, जैसे उड़न गिलहरी हो गया। बाघों की उपस्थिति और उनके प्रजनन क्षेत्र के रूप में सतपुड़ा टाइगर रिजर्व प्रसिद्ध है। यह रिजर्व बाघों की अच्छी उपस्थिति वाले मध्य भारत के क्षेत्रों में से एक है। देश के बाघों की संख्या सत्रह प्रतिशत और बाघ रहवास आप देखें बारह प्रतिशत क्षेत्र सतपुड़ा में आता है। और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व एक प्रकार से हिमालय और पश्चिमी घाट के बीच वन्य जीव की उपस्थिति का सेतु बनाता है। यह मालाबार व्हिसलिंग थ्रेस अर्थात कस्तूरबा पक्षी, दूधराज, मालाबार पाइड हार्नबिल अर्थात घनेश पक्षी के लिए भी आदर्श रहवास है ये। और आप देखेंगे कि 10 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने राज्य स्तरीय जापानी इंसेफ्लाइटिस टीकाकरण अभियान का रायसेन जिला चिकित्सालय में शुभारंभ किया है। कहाँ? रायसेन से। और इस टीकाकरण अभियान के पहले चरण में रायसेन और विदिशा जिले में 10 से 30 अप्रैल तक 1 से 15 वर्ष आयु के शत प्रतिशत बच्चों को इंसेफ्लाइटिस की वैक्सीन लगाई जाएगी।
और याद रहे, जापानी इंसेफ्लाइटिस क्यूलेक्स मच्छर के काटने से होता है। इसके टीकाकरण से इस जानलेवा बीमारी से सुरक्षा मिलती है। और टीकाकरण टीम जापानी इंसेफ्लाइटिस टीकाकरण अभियान में शत प्रतिशत बच्चों को टीका लगाने, लगाना सुनिश्चित करेगी। इससे क्या करेगी? सुनिश्चित करेगी। ग्यारह अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में मध्य प्रदेश राज्य मिलेट मिशन योजना लागू करने का निर्णय लिया है। और इसमें आप देखेंगे इस योजना का क्रियान्वयन संचालक किसान कल्याण तथा कृषि विकास के माध्यम से सभी जिलों में किया जाएगा। और साथ ही इस योजना की मॉनिटरिंग के लिए कृषि उत्पादन आयुक्त की अध्यक्षता में राज्य स्तरीय समिति गठित की जाएगी। और इस योजना की अवधि आप देखें दो साल होगी, 2023-24 और 24-25। और इन दो वर्षों में योजना में 23 करोड़ 25 लाख रुपए व्यय किए जाएंगे। और इस योजना के अंतर्गत किसानों को मोटे अनाज के उन्नत प्रमाणित 20 सहकारी शासकीय संस्थाओं से 80% अनुदान पर प्रदान किए जाएंगे। और मिलेट मिशन योजना के अंतर्गत मिलेट फसलों के उत्पादन, प्रसंस्करण एवं विपणन को बढ़ावा देने के लिए किसानों के प्रशिक्षण कार्यक्रम व राज्य के बाहर अध्ययन भ्रमण होंगे। और मिलेट को बढ़ावा बढ़ावा देने के लिए जिला एवं राज्य स्तर पर मेले, कार्यशाला, seminar, food festival, road show किए जाएंगे इसमें। और आप देखेंगे कि याद रखिए कि मिलेट अनाज की फसलें कभी प्रदेश के खान पान की संस्कृति के केंद्र में थी और वर्तमान में इन फसलों के पोषक महत्व को दृष्टिगत रखते हुए इन्हें बढ़ावा दिया जाना आवश्यक है। और इन फसलों की खेती प्रायः कम उपजाऊ क्षेत्रों में की जाती है। वर्तमान में उपभोक्ताओं में स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता बढ़ने से मिलेट फसलों की मांग बढ़ रही है। कोदो, कुड़ी, कुटकी, रागी, सांबा जैसी फसलें स्वास्थ्य की दृष्टि से अत्यंत लाभदायक हैं। और इन मिलेट फसलों के महत्व की दृष्टि महत्व के दृष्टिगत इनको पोषक अनाज का दर्जा दिया गया है। और इन फसलों के अनाज आयरन, कैल्शियम, फाइबर आदि से भरपूर होते हैं और साथ ही इनमें वसा का प्रतिशत भी कम होता है और इस जिससे हृदय रोगी और डायबिटीज रोगियों द्वारा इनका उपयोग सुरक्षित पाया गया है। और इसलिए आप देखिए किसानों के बीच मिलेट फसलों की खेती को प्रोत्साहन करने और मिलेट फसलों से तैयार व्यंजनों का प्रचार प्रसार किया जाना आवश्यक है। और प्रदेश में आप देखिए कोदो, कुटकी, ज्वार, रागी के क्षेत्र विस्तार, उत्पादकता, उत्पादन वृद्धि की पर्याप्तता पर्याप्त संभावना है। और साथ ही मिलेट फसलों के बढ़ते बाजार के दृष्टिगत मूल्य संवर्धन की संभावनाओं भी काफी अधिक देखने को मिलेगी इसमें। अगली खबर आप देखेंगे ये 11 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश के ग्वालियर के जीवाजी राव विश्वविद्यालय को नए कमेटी द्वारा ए प्लस प्लस ग्रेड दिया गया है और इसके द्वारा ही जीवाजी विश्वविद्यालय प्रदेश प्रदेश का ऐसा इकलौता विश्वविद्यालय बन गया और जिसे यह उच्च ग्रेड प्राप्त हुआ है।
और याद रखिए, नैक कमेटी की पाँच सदस्यीय टीम ने 27 से 29 मार्च 2023 तक जीवाजी विश्वविद्यालय का निरीक्षण किया। वहीं भोपाल की महारानी लक्ष्मीबाई महाविद्यालय को नैक रैंकिंग में एक ग्रेड प्राप्त हुआ है और शिवपुरी के पीजी महाविद्यालय ने एक कदम आगे बढ़कर रैंकिंग में बी प्लस ग्रेड प्राप्त किया है। और उच्च शिक्षा विभाग द्वारा नेक में सम्मिलित होने वाले विद्यालयों, महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों को प्राथमिकता में रखकर प्रशिक्षण से लेकर इंफ्रास्ट्रक्चर की पूर्ति की गई है और महाविद्यालयों का इंटरनल असेसमेंट कराया गया है। और आप देखेंगे ई लाइब्रेरी, वाईफाई पर शिक्षकों का प्रशिक्षण, e content, incubation centre, hostel और विद्यार्थियों का परफॉर्मेंस, शिक्षकों के शोध कार्य के लिए आधार पर मूल्यांकन नैक ग्रेडिंग तय की जाती है। और याद रहे कि नैक या national assessment and accreditation council राष्ट्रीय मूल्यांकन प्रत्यायन परिषद का काम देश भर की यूनिवर्सिटी, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट और प्राइवेट इंस्टीट्यूट की क्वालिटी परखना और उनको रेटिंग देना है। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने जो नई गाइडलाइन जारी की है उसके मुताबिक सभी सभी शिक्षण संस्थानों को नैक से मान्यता पाना जरूरी है। अगर कोई संस्थान इससे मान्यता नहीं लेता है तो उसे किसी गवर्नमेंट पॉलिसी का फायदा नहीं मिलता है। और महाविद्यालय, विश्वविद्यालय या फिर आप देखिए कोई और उच्च शिक्षा संस्थान सभी मानकों को पूरा करने पर नेक ग्रेडिंग के लिए आवेदन करता है और आवेदन के बाद नेक की टीम संस्थान में आती है और आप देखिए इंस्पेक्शन करती है और इस दौरान वे educational facilities, infrastructure, college atmosphere जैसे विभिन्न पहलुओं की जांच करते हैं। अगर नेक की टीम संतुष्ट होती है तो कॉलेज को उसी आधार पर सीजीपीए दिए जाते हैं और जिसके आधार पर बाद में ग्रेड दिया जाता है। और एक बार नेक ग्रेडिंग मिल जाने के बाद ये चार साल के लिए मान्य होता है। चार साल बाद फिर आप देखिए फिर से रेटिंग दी जाती है। और नेक में टेम्परेरी ग्रेडिंग की भी व्यवस्था है जिसमें दो साल के लिए ग्रेडिंग दी जाती है। अगर कोई महाविद्यालय या विश्वविद्यालय नेक द्वारा दिए गए ग्रेड से खुश नहीं है तो छह महीने के बाद फिर से ग्रेड के लिए आवेदन कर सकता है। वो क्या कर सकता है? आवेदन भी कर सकता है। ग्यारह अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश मंत्रिपरिषद ने डोंगरिया माइक्रो सिंचाई परियोजना और टिकरौली डिस्ट्रीब्यूटरी परियोजना का पुनरीक्षित मंजूरी दी है। और इन दोनों परियोजनाओं से लगभग सात छह हजार हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र सिंचित किया जाएगा, यानी कि सिंचाई योग्य रहेगा इसमें। ठीक है, तो वही बात हो रही है। और आप देखें ग्वालियर जिले में टिकटौली डिस्ट्रीब्यूटरी लघु सिंचाई परियोजना से सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी और परियोजना की अनुमानित लागत चवालीस करोड़ नब्बे लाख रुपए है। इस परियोजना से तीन हजार सात सौ हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई होगी। और आप देखेंगे कि वहीं डुंगरिया माइक्रो सिंचाई परियोजना उज्जैन जिले के महिदपुर विकासखंड में क्षिप्रा नदी पर प्रस्तावित है। और इस परियोजना इस परियोजना में आप देखेंगे कि तीन दशमलव कितना नौ सौ सैंतीस नौ दशमलव सैंतीस एम सी एम की बांध निर्माण और पाइपलाइन का निर्माण किया जाएगा। और आप देखेंगे इस परियोजना की लागत 104 करोड़ चौहत्तर लाख रुपए रुपये है। इससे आठ ग्राम में तीन हजार हेक्टेयर क्षेत्र में रबी की सिंचाई होगी। और आप देखेंगे कि इस परियोजना में एक दशमलव दस मेगावाट विद्युत खपत भी होगी इस परियोजना में। आगे चलते हैं हम लोग। अगली खबर आप देखेंगे 12 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश शासन राज्य शासन ने केंद्रीय कृषि किसान कल्याण मंत्रालय के दिशा निर्देशों के अनुसार प्राकृतिक कृषि के लिए कृषि उत्पादन आयुक्त की अध्यक्षता में राज्य स्तरीय क्रियान्वयन समिति का गठन किया है। और इस समिति नवगठित समिति में अपर मुख्य सचिव कृषि आयुक्त उद्यानिकी और आप देखें आयुक्त पंचायती राज, आयुक्त ग्रामीण विकास संचालक अनुसंधान सेवाएं जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर, निदेशक अनुसंधान सेवाएं राजमाता विजयाराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ग्वालियर और संचालक भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान भोपाल और संचालक मध्य प्रदेश राज्य जैविक प्रमाणीकरण संस्था सदस्य होंगे। और इस समिति में प्रगतिशील कृषक विशेषज्ञ सदस्य और संचालक कृषि सदस्य सचिव होंगे। और राज्य स्तरीय क्रियान्वयन समिति राज्य नोडल विभाग द्वारा तैयार करी गई वार्षिक योजना का अनुमोदन करेगी। और साथ ही यह सीमित समिति नोडल और अन्य संबंधित विभागों के साथ नियमित बैठक कर योजना घटकों के क्रियान्वयन की निगरानी भी करेगी। ये आप देखेंगे 12 अप्रैल 2023 की घटना है को मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी द्वारा कंपनी कार्य क्षेत्र में आने वाले ग्रामीण वितरण केंद्रों में राजस्व संग्रहण में बेहतर प्रदर्शन करने वाले लाइन कर्मचारी मीटर रीडर्स के लिए जारी किए गए प्रोत्साहन योजना की अवधि 31 मार्च 2024 तक बढ़ा दी गई है। और मध्य प्रदेश विद्युत वितरण कंपनी द्वारा लागू की गई प्रोत्साहन योजना के अच्छे परिणामों को देखते हुए इसकी अवधि को 31 मार्च 2024 तक बढ़ाया गया है। इस योजना से बिजली उपभोक्ता के बिजली बिल भुगतान की सुविधा में विस्तार के साथ ही उपभोक्ता संतुष्टि में वृद्धि परिलक्षित हुई है। और इस योजना में कंपनी द्वारा ग्रामीण वितरण केंद्रों के लाइन कर्मचारी और मीटर रीडर द्वारा 250 से अधिक देयकों का राजस्व संग्रहण करने पर योजना के प्रावधान अनुसार निर्धारित प्रोत्साहन राशि का भुगतान किया जाता है। और वित्तीय वर्ष 2022-23 में पाँच लाख अंठावन हजार तीन सौ पैंसठ उपभोक्ताओं से इक्यानवे करोड़ बयालीस लाख रुपए का राजस्व संग्रहण कार्मिकों द्वारा किया गया है। और कुल एक सौ बासठ पात्र कार्मिकों को लगभग चौबीस लाख साठ हजार रुपए की प्रोत्साहन राशि दी गई है। इनाम कह लीजिए आप लोग। अगली खबर आप देखें 13 अप्रैल 2023 को प्रमुख सचिव पर्यटन एवं संस्कृति एवं प्रबंधन संचालक टूरिज्म बोर्ड शिव शेखर शुक्ला ने बताया कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान यूनेस्को पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार और भारतीय पुरातत्व संरक्षण और पर्यटन विभाग मध्य प्रदेश शासन द्वारा संयुक्त रूप से भोपाल में विश्व विरासत पर उप क्षेत्रीय सम्मेलन सब रीजनल कॉन्फ्रेंस का 17 अप्रैल को शुभारंभ किया करेंगे। और शिव शेखर शुक्ला ने बताया कि दो दिवसीय सम्मेलन के लिए भोपाल पहुंचे रहे प्रतिनिधि 16 अप्रैल को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल सांची का भ्रमण करेंगे और 17-18 अप्रैल को कई सत्र आयोजित किए जाएंगे। भारत सहित भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव, श्रीलंका देश के विभिन्न राज्यों के प्रतिनिधि विश्व विरासत स्थलों के संरक्षण के क्षेत्र में उपलब्धियों, चुनौतियों और आगामी रणनीति जैसे विषयों पर विचार भी करेंगे।
कॉन्फ्रेंस में आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय स्तर पर विश्व धरोहर के संरक्षण की दिशा में पिछले 50 वर्षों की उपलब्धियों, अगले 50 वर्षों के संबंध मंथन होगा और जिसका केंद्र विश्व विरासत और सतत विकास और विश्व विरासत और सतत पर्यटन, विश्व विरासत और वैश्विक रणनीति, ऐतिहासिक शहरी परिदृश्य जैसे विषय आप देखेंगे होंगे। और सम्मेलन में सांस्कृतिक विरासत की सुरक्षा, स्थायी पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एक एकीकृत दृष्टिकोण पर मंथन भी होगा। और नवंबर 2022 में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन की 50वीं वर्षगांठ मनाई गई थी और गत 50 वर्षों में सांस्कृतिक विरासत का अर्थ स्मारक केंद्र से परिवर्तित होकर लोक केंद्रित और समग्र दृष्टिकोण पर केंद्रित हो चुका है। ऐतिहासिक नगर, औद्योगिक विरासत, ऐतिहासिक मार्ग, ऐतिहासिक परिदृश्य इत्यादि नए आयाम जुड़ चुके हैं। और मध्य प्रदेश ने यूनेस्को के साथ मिलकर इस दिशा में अनेक प्रयास किए, जिसमें आप देखिए H U L Gwalior Orchha project, चार ऐतिहासिक पर्यटन स्थलों को यूनेस्को विश्व धरोहर की संभावित सूची में चयन आदि मुख्य हैं। और एच यू एल प्रोजेक्ट हेतु यूनेस्को द्वारा साउथ एशिया देशों में प्रथम बार ग्वालियर ओरछा का चयन कर अनुशंसा की गई है। इसमें आप देखते हैं निवाड़ी जो नया जिला बना ना, उसी में देखने को मिलता है आपका ओरछा। तेरह अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने राज्य भवन में राजभवन में भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी के चलित चिकित्सा स्वास्थ्य सेवा वाहन का शुभारंभ हरी झंडी दिखाकर किया है। और रेड क्रॉस मध्य प्रदेश राज्य शाखा द्वारा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती के अवसर पर स्वास्थ्य सेवा वाहन का संचालन भोपाल में किया जा रहा है। और रेड क्रॉस राज्य शाखा के चेयरमैन डॉक्टर गगन कोहले ने बताया कि चलित स्वास्थ्य सेवा वाहन वाहन के उपयोग से भोपाल महानगर के दूरस्थ अंचल की बस्तियों में नियमित स्वास्थ्य शिविर लगाए जाएंगे और रेल वाहन द्वारा स्वास्थ्य परीक्षण के साथ संक्रमण से फैलने वाली बीमारियों के लिए जन जागरूकता अभियान भी चलाया जाएगा। वाहन से स्वास्थ्य सुरक्षा हेतु सामग्री, आवश्यक सामग्री का भी वितरण किया जाएगा। ये अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखें तेरह अप्रैल 2023 को उद्यानिकी एवं खाद्य प्रसंस्करण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार भारत सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश की पहली हाईटेक फ्लोरिकल्चर नर्सरी और एरोपोनिक्स लैब की स्थापना ग्वालियर में होगी। और किसान कल्याण एवं कृषि विकास विभाग, राज्य कृषि विपणन बोर्ड, उद्यानिकी एवं खाद्य प्रसंस्करण विभाग की संयुक्त कार्य योजना में सम्मिलित हाईटेक फ्लोरिकल्चर नर्सरी और एरोपोनिक्स लैब की स्थापना के बारे में मंत्रालय में हुई उच्च स्तरीय बैठक में यह निर्णय लिया गया है। और राज्य मंत्री कुशवाहा ने बताया कि उद्यानिकी विभाग के प्रस्ताव पर भोपाल में फ्ला, फ्लावर डोम निर्माण को भी जल्द ही शुरू किया जाएगा और इसके लिए कार्य योजना तैयार की गई है। राज्य मंत्री कुशवाहा ने कहा कि लैब का कार्य अगले माह के पहले सप्ताह में शुरू किया जाएगा। उन्होंने कृषि मंडी बोर्ड, उद्यानिकी खाद्य प्रसंस्करण विभाग के समन्वय से योजना के क्रियान्वयन में तेजी लाने के लिए भी कहा है और साथ ही चैन फिशिंग योजना को भी जल्द शुरू करने के निर्देश जारी किए हैं। और ये आप देखें चौदह अप्रैल 2023 की घटना है। मध्य प्रदेश धार्मिक न्यास और धर्मस्व विभाग द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जीवन से जुड़े पंच तीर्थ, उनके जन्मभूमि महू, शिक्षा भूमि लंदन, दीक्षा भूमि नागपुर और महापरिनिर्वाण भूमि दिल्ली और चैत्य भूमि मुंबई को मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना से जोड़ा गया है। और बाबा साहब अंबेडकर की जन्मभूमि महू आने वाले श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए महू में सर्व सुविधा युक्त धर्मशाला का निर्माण किया जाएगा और जिसके लिए यह सेना से अब सेना से साढ़े तीन एकड़ भूमि के लिए अनापित अनापत्ति प्रमाण पत्र प्राप्त हो गया है। यह भूमि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मेमोरियल समिति को लीज पर देकर श्रद्धालुओं की सुविधाओं के लिए धर्मशाला अन्य आवश्यक व्यवस्थाएं की जाएंगी। और धार्मिक न्यास धर्मस्व विभाग द्वारा जारी अधिसूचना से अंबेडकर जन्मस्थली महू शिक्षा भूमि लंदन में दस किंग हेनरीज रोड स्थित स्मारक दीक्षा भूमि डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ग्रंथालय शोध केंद्र नागपुर, महापरिनिर्वाण भूमि डॉक्टर अंबेडकर राष्ट्रीय स्मारक नई दिल्ली, चैत्य भूमि अंबेडकर स्मारक मुंबई को मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना नियम 2012 में जोड़ा गया। और अधिसूचना में उत्तर प्रदेश के वाराणसी स्थित संत रविदास मंदिर को भी तीर्थ दर्शन योजना में शामिल किया गया है। और देखिए पहले कानून मंत्री थे भीमराव साहब अंबेडकर साहब और हमारे संविधान के पिता भी इन्हें मानते हैं। क्या संविधान के पिता भी थे, ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें। अगली खबर है 18 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश के सामाजिक न्याय एवं दिव्यांगजन सशक्तिकरण मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने दिव्यांगजन के उत्थान और उन्नति के लिए उत्कृष्ट कार्य करने वाले लोगों और संस्थाओं को दधीची पुरस्कार से सम्मानित किया है। और इस अवसर पर आप देखिए मंत्री ने सामाजिक न्याय विभाग में 16 नवनियुक्त सहायक संचालक को नियुक्ति पत्र भी दिए हैं। और मंत्री ने श्रवण बाधित दिव्यांगता व्यक्तिगत श्रेणी में वर्ष 2012-13 का प्रथम पुरस्कार पीथमपुर जिला धार के मनोज द्विवेदी को, और फिर आप देखिए फ्लेक्सीटप इंटरनेशनल नामक अपनी अपनी संस्था में मनोज द्विवेदी ने 150 से अधिक दिव्यांगजनों को रोजगार देकर उन्हें समाज की मुख्य धारा से जोड़ा है। इनका नाम क्या है? मनोज द्विवेदी। और श्रवण बाधित बाधित दिव्यांगता व्यक्तिगत श्रेणी में 2013-14 का पुरस्कार जबलपुर के डॉक्टर शिरीष जामदार को दिया गया है। वे पिछले 20 सालों से आप देखिए दिव्यांगजनों के व्यवसायिक पुनर्वास और समाज की मुख्य धारा से जोड़ने का काम निस्वार्थ भाव से कर रहे हैं। जामदार हॉस्पिटल में दिव्यांगजनों को निःशुल्क सर्जरी और उपचार की सुविधा भी दी रही दी रही है और वे शिविरों के माध्यम से दिव्यांगजनों को सहायक कृत्रिम अंग और उपकरण भी वितरित करवाने में योगदान देती हैं। और आप देखेंगे कि सांकेतिक भाषा में राष्ट्रगान की रचना करने वाले इंदौर के ज्ञानेंद्र पुरोहित को श्रवण बाधित दिव्यांगता व्यक्तिगत श्रेणी में 2014-15 का प्रथम पुरस्कार प्रदान किया गया है और इनके संकेतक राष्ट्रगान को राष्ट्रीय स्तर पर भी मान्यता मिली है। और ज्ञानेंद्र पुरोहित ने विशेष रूप से जनजातीय और ग्रामीण क्षेत्र में श्रवण बाधित बच्चों को सामान्य विद्यालयों में प्रवेश दिलाने और विभिन्न शासकीय सेवाओं में रोजगार दिलाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। और श्रवण बाधित दिव्यांगता व्यक्तिगत श्रेणी में 2015-16 का दधीची पुरस्कार जबलपुर के विवेक चतुर्वेदी को दिया गया है।
और विवेक चतुर्वेदी ने श्रवण बाधित युवाओं को डेस्क डेस्कटॉप पब्लिशिंग का प्रशिक्षण और रोजगार और आजीविका की मुख्य धारा से जोड़ने के लिए केंद्र शासन के कार्यक्रम में रोजगार उन्मुखी कौशल प्रशिक्षण भी दिलाया है। और उन्होंने श्रवण बाधितों द्वारा संचालित डेफ ग्राफिक्स की स्थापना और व्यवसाय के लिए भी भरपूर सहायता की है। और विश्व का पांचवा और भारत का पहला ब्रेल स्क्रिप्ट अरबी केंद्र स्थापित करने वाले इंदौर की कुमारी राबिया खान को दृष्टिबाधित दिव्यांगता व्यक्तिगत श्रेणी में 2015-16 का द्वितीय पुरस्कार मिला है। उन्होंने वर्ष 2011 में इंदौर में अरबी केंद्र स्थापित किया था और दृष्टिहीनों के लिए मदरसा न्यूर रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना करने वाली राबिया खान दृष्टिहीन छात्र छात्राओं को शैक्षणिक और व्यवसायिक मुख्य धारा में लाने के लिए लगातार काम कर रही हैं। मानसिक मंदता दिव्यांगता दिव्यांगता व्यक्तिगत व्यक्तिगत श्रेणी वर्ष 2015-16 का द्वितीय द्वितीय पुरस्कार प्राप्त करने वाले उज्जैन के जगदीश प्रसाद शर्मा ने पच्चीस हजार से अधिक मानसिक अविकसित दिव्यांग दिव्यांगों को बौद्धिक परीक्षण के बाद प्रमाण पत्र दिलाया हुआ है और मानसिक रूप से अविकसित पैंतीस सौ बहत्तर छात्रों छात्रों को विद्यालय में प्रवेश, छात्रवृत्ति और स्पेशल एजुकेशन सुविधा दिलाई है। और उन्होंने आप देखेंगे चार सौ पंचानवे दिव्यांगों को व्यवसाय से जोड़कर आत्मनिर्भर बनाया और अट्ठाईस सौ पचहत्तर लोगों को दिव्यांगों के लीगल गार्जियन से दिलाई है। और स्वयं दिव्यांग होने के बावजूद दिव्यांगजनों के लिए उद्दीप सोशल वेलफेयर सोसाइटी की स्थापना करने वाले पूनम सरोती को अस्थिबाधित दिव्यांगता श्रेणी में वर्ष 2019-20 का प्रथम पुरस्कार दिया गया है। वह दिव्यांगजनों की शिक्षा, कौशल विकास और रोजगार के लिए कार्य कर रही हैं। स्वयं नेत्रहीन होने के बावजूद दिव्यांगजनों के लिए रोजगार प्रशिक्षण शिविर आयोजित करने वाला भोपाल के उदय हतवलने को दृष्टिबाधित दिव्यांगता व्यक्तिगत श्रेणी में 2019-20 प्रथम पुरस्कार से नवाजा गया है। और उदय हल हतवलने दृष्टिबाधितों की शिक्षा और सामाजिक समायोजन के लिए विशेष आप देखेंगे रूप से काम कर रहे हैं प्रयास। और नर्मदापुरम की आरती दत्ता को मानसिक मंदता व्यक्तिगत श्रेणी वर्ष 2019-20 के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और आरती दत्ता ऑटिज्म सेरेब्रल पॉलिसी मानसिक मंदता का गहन अध्ययन कर इससे से ग्रसित दिव्यांगजनों को आत्मनिर्भर बनाते हुए उन्हें समाज की मुख्यधारा से जोड़ने और पुनर्वास करने का महत्वपूर्ण काम कर रही हैं। तो दिव्यांगों के प्रति एक तरह से आप देखिए सहानुभूति रखें, उनके लिए काम करें, इसके लिए ये पुरस्कार दिए जाते हैं। 18 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा छिंदवाड़ा के गो गोदड़ देव मंदिर को राज्य संरक्षित स्मारक घोषित किया गया है। एक गोदड़ देव मंदिर छिंदवाड़ा जिले की तहसील चांद के नीलकंठी कला क्षेत्र में देखने को मिलेगा। और संस्कृति विभाग द्वारा मध्य प्रदेश प्राचीन स्मारक पुरातत्वीय स्थल और अवशेष अधिनियम उन्नीस सौ चौंसठ के तहत इसे राज्य संरक्षित स्मारक घोषित किया गया है।
और कलचुरियों के समकालीन एवं राज्य सीमा से लगने हो, लगे होने के कारण इस मंदिर का वास्तुशिल्प लगभग कलचुरी स्थापत्य में से मिलता है और इसका निर्माण लगभग तेरहवीं सदी में हुआ है। भगवान शिव को समर्पित यह मंदिर भूमित्र शैली का है और भूविन्यास में गर्भगृह, अंतराल एवं मंडप है। मंदिर का जंगा तक का पृष्ठभाग अपने मूल स्वरूप में है और गर्भगृह भूतलीय है और जिसमें आप देखिए शिवलिंग स्थापित है। वहां तक जाने के लिए सोपान है और अंतराल की रथी कथा रथिकाओं में गौरी व भैरव की प्रतिमाएं स्थापित हैं और द्वार शाखा में आप देखिए सप्त मात्राएं उत्तीर्ण हैं और गर्भगृह मंडप के ध्वस्त होने पर स्थानीय लोगों के द्वारा जीर्णोद्धार कराया गया है। और मंदिर परिसर में आप देखिए मंडप के स्तंभ द्रष्टव्य हैं और एक स्तंभ पर देवनागरी में संस्कृत भाषा के अस्पष्ट लेख हैं। इस मंदिर से कुछ ही दूरी पर पर आप देखें दो और मंदिरों के भगवावशेष आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे यहाँ। अगली खबर आप देखिए 19 अप्रैल 2023 की है। इस दिन मुख्यमंत्री ने मीडिया प्रतिनिधियों को बताया कि राज्य शासन ने वर्तमान में वर्तमान जुआ अधिनियम के स्थान पर मध्य प्रदेश जुआ अधिनियम 2023 बनाने का निर्णय लिया है। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि ऑनलाइन गेम गैम्बलिंग बड़ी समस्या है। वर्तमान प्रदेश में जुआ अधिनियम उन्नीस अठारह सौ छिहत्तर लागू है और इसमें ऑनलाइन गेमिंग के विरुद्ध कोई प्रावधान नहीं है। ये अंग्रेजों के समय के है। नए अधिनियम में ऑनलाइन गैम्बलिंग के विरुद्ध पर्याप्त प्रावधान शामिल किए जाएंगे और जिससे इन गतिविधियों में लिप्त अपराधियों को दंडित भी किया जा सके। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि चिटफंड कंपनियों पर प्रभावी प्रभावी कार्रवाई और प्रभावित लोगों को पैसा लौटाने के काम की निगरानी के लिए पुलिस मुख्यालय में अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक स्तर के अधिकारी की अध्यक्षता में विशेष सेल भी गठित किया जाएगा। ऑनलाइन गेम देखते हो ना, उसी की बात हो रही है। 20 अप्रैल 2023 को मंत्रालय में स्कूली शिक्षा विभाग द्वारा छात्रों में उद्यमी विश्वास और कौशल विकसित करने के उद्देश्य से तैयार किए गए तेजस्वी तेजस्वी कार्यक्रम के क्रियान्वयन के लिए बहुपक्षीय एमओयू पर हस्ताक्षर हुए हैं। और यह सह समझौता पत्र आयुक्त लोक शिक्षण राज्य ओपन स्कूल एवं सहयोगी संस्था Udyam learning foundation the education alliance के बीच हस्ताक्षरित किया गया है। और आप देखेंगे कि तेजस्वी कार्यक्रम के तहत छात्रों को विद्यालयीन समय से ही नवीन उद्योगों और स्वयं व्यवसाय की जानकारी प्रदान की जाएगी। इसके लिए पृथक पाठ्यक्रम भी विकसित विकसित किया गया है। और विद्यालयों में आप देखेंगे कि विद्यालयों में इस पाठ्यक्रम के आधार पर वो सप्ताह में तीन दिन 40-40 मिनट की विशेष कक्षाएं संचालित की जाएंगी। और आप देखेंगे कि इसके साथ ही विभिन्न नवाचारी व्यवसायों पर आधारित अनुभव आधारित प्रशिक्षण कार्यक्रम प्रोजेक्ट कार्य भी संचालित होंगे। इसके लिए आवश्यक लागत राशि भी कार्यक्रम अंतर्गत शासन द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी और जिससे शालेय विद्यार्थी स्वयं रोजगार नए उद्यमों की स्थापना हेतु प्रेरित हो सकेंगे। और इस अवसर पर प्रमुख सचिव स्कूल शिक्षा रश्मि अरुण समी ने कहा है कि शाला स्तर से ही विद्यार्थियों में चुनौतियों का सामना करने की आयोग्यता की योग्यता योग्यताएं और व्यवसायिक दृष्टिकोण विकसित करने के लिए तेजस्वी कार्यक्रम प्रारंभ किया जा रहा है।
और आप देखिए, उन्होंने कहा है कि प्रायोगिक तौर पर यह कार्यक्रम अभी प्रदेश के दो महानगरों भोपाल और इंदौर के शासकीय विद्यालयों की कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं के विद्यार्थियों के लिए प्रारंभ किया जा रहा है और जिसे भविष्य में कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों के मध्य संपूर्ण प्रदेश में संचालित किया जा सकेगा। और आयुक्त लोक शिक्षण अनुभा श्रीवास्तव ने बताया कि इस कार्यक्रम का उद्देश्य छात्रों में उद्यमी विश्वास और 21वीं सदी के कौशल विकसित करना है ताकि वे जीवन की चुनौतियों के लिए बेहतर रूप से तैयार हो सकें। उन्होंने बताया कि तेजस्वी एमपी कार्यक्रम पाठ्यक्रम के अंतर्गत भोपाल एवं और इंदौर के 301 शासकीय विद्यालयों में कक्षा नौवीं के लगभग चवालीस हजार सात सौ अस्सी विद्यार्थी और तेजस्वी एमपी सामाजिक और व्यवसायिक नवाचार चैलेंज चैलेंज कार्यक्रम में इन दोनों नगरों के एक सौ छिहत्तर विद्यार्थियों के ग्यारहवीं कक्षा में आप देखिए बाईस हजार सात सौ अड़तीस विद्यार्थी लाभान्वित होंगे इसमें। ये आप देखिए 19 अप्रैल की घटना है। ये 19 अप्रैल 2023 को राज्य शासन ने ट्रांसजेंडर समुदाय को मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग की सूची में शामिल करने की अधिसूचना जारी की है और ट्रांसजेंडर किन्नर समुदाय को मध्य प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के तहत जोड़ा गया है। और प्रदेश में विकास की मुख्यधारा से अलग रहे चल रहे किन्नर ट्रांसजेंडर समुदाय को पिछड़ा वर्ग सूची में शामिल कर, करने के पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक कल्याण विभाग की प्रस्ताव को 11 अप्रैल को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता वाली कैबिनेट ने स्वीकृति दी थी। और राज्य सरकार द्वारा किन्नरों को ओबीसी वर्ग में शामिल करने का फैसला सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के परिपालन में लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि शिक्षा, सामाजिक और आर्थिक तौर पर इन्हें पिछड़ा माना जाता है। सामाजिक न्याय विभाग के अनुसार प्रदेश में किन्नरों की प्रमाणित संख्या नहीं है, जबकि आर्थिक एवं सांख्यिकी विभाग ने करीब 6000 किन्नरों की संख्या दर्ज की है, जिसमें कुल कुछ जिलों में सुधार भी किया गया है। और आप देखेंगे कि प्रदेश में चुनाव आयोग के रिकॉर्ड में चौदह सौ बत्तीस किन्नर दर्ज हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा आप देखेंगे एक सौ बहत्तर किन्नर भोपाल में, जबकि उज्जैन में पचहत्तर, इंदौर में एक सौ दो दर्ज किए गए हैं। और 24 फरवरी 2023 को राज्य सरकार ने मध्य प्रदेश ट्रांसजेंडर अधिकारों का संरक्षण नियम 2021 के तहत आदेश जारी कर नौकरियों में सीधी भर्ती में ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए अलग श्रेणी बनाई है। और इसके साथ ही अब सरकारी नौकरियों के लिए आवेदन पत्र में पुरुष महिलाओं महिला के साथ ट्रांसजेंडर का विकल्प भी हो गया है इसमें। आगे आप देखेंगे ये 19 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मध्य प्रदेश पुलिस के दो प्रशिक्षण संस्थाओं पुलिस अकादमी भोरी भोरी और पुलिस प्रशिक्षण शाला पचमढ़ी को पुलिस के सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षण स्थानों संस्थाओं को प्रतिवर्ष दी जाने वाली यूनियन होम मिनिस्टर ट्रॉफी के वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए चुना गया है। और केंद्रीय मंत्रालय द्वारा नई दिल्ली में अलंकरण समारोह यूनियन होम मिनिस्टर ट्रॉफी से सम्मानित किए जाने वाले प्रशिक्षण संस्थानों को ट्रॉफी एवं प्रमाण पत्र के साथ दो लाख रुपए तक की नकद राशि भी प्रदान की जाएगी। और पुलिस प्रशिक्षण शाला पचमढ़ी की ओर से श्रीमती निमिषा पांडे और मध्य प्रदेश पुलिस अकादमी भोरी भोपाल को ओर से मलय जैन का यह सम्मान प्राप्त करेंगे। और पश्चिमी जोन के लिए आरक्षकों का सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षण केंद्र पुलिस प्रशिक्षण शाला पचमढ़ी और उप पुलिस अधीक्षकों की सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षण अकादमी मध्य प्रदेश पुलिस अकादमी भोरी को चुना गया है।
और प्रशिक्षण में नव प्रयोग तथा आधुनिक तकनीक का समावेश कर देश के पुलिस प्रतिभागियों को प्रशिक्षण का लाभ देने में मध्य पुलिस, पुलिस अग्रणी रही है। और प्रशिक्षण विशेषज्ञों को जोड़ने के लिए देश विदेश के विश्वविद्यालयों और रिसर्च इंस्टीट्यूट के साथ एमओयू और विशेषज्ञता के आदान प्रदान से उत्तम कोटि के परिणाम सामने आए हैं। और देश के पुलिस प्रशिक्षण संस्थानों में उत्कृष्ट प्रदर्शन प्रशिक्षण का आकलन ब्यूरो ऑफ पुलिस रिसर्च एवं डेवलपमेंट द्वारा निर्धारित मानकों पर किया जाता है। और ये इसमें आरक्षकों के प्रशिक्षण संस्थान एक कैटेगरी में तथा उप निरीक्षक और पुलिस उप अधीक्षकों के प्रशिक्षण संस्थान अलग अलग कैटेगरी में रखकर निर्धारित मापदंड पर बेहतर प्रशिक्षण पद्धति, संसाधनों का समुचित रखरखाव, वर्ष भर में उत्कृष्ट प्रशिक्षण क्षमता प्रदर्शित करने वाली प्रशिक्षण संस्थानों का चयन राष्ट्रीय स्तर पर गठित कमेटी द्वारा किया जाता है। अगली खबर आप देखेंगे, ये इक्कीस अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में सिविल सेवा दिवस पर गरिमापूर्ण समारोह में जल जब जीवन मिशन के कार्यान्वयन में देश में सर्वोत्तम प्रदर्शन करने वाले बुरहानपुर जिले को प्रधानमंत्री उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया है। किसे? बुरहानपुर जिले को। बुरहानपुर जिले की श्री कलेक्टर सुश्री भाव्या मित्तल ने प्रधानमंत्री के हाथों यह पुरस्कार लिया है। और बुरहानपुर जिले में जल जीवन मिशन से हर घर में नल से शुद्ध पेयजल पहुंचाने की अभूतपूर्व गौरवपूर्ण उपलब्धि प्राप्त की है। और बुरहानपुर को देश में पहला घर हर घर जल सर्टिफाइड जिला बनाने बनने का गौरव प्राप्त हुआ है। हर गांव में पानी पहुंचाकर बुरहानपुर ने देश को एक नई दिशा दिखाई है। और जल जीवन मिशन में अब तक प्रदेश में इक्यावन लाख पंद्रह हजार से अधिक ग्रामीण परिवारों को नल से जल उपलब्ध कराया गया है। और सभी दो सौ चौवन गाँव में गांव में हर घर जल योजना से पानी पहुंचाया जा रहा है। और बुरहानपुर जिले में जल जीवन मिशन हर घर जल योजना पंचायतों द्वारा संधारित और संचालित की जा रही है। प्रत्येक गांव में जल स्वच्छता तदर्थ समिति गठित की गई है और जो योजना का संधारण और क्रियान्वयन करती है। सभी गांव के वोटरमैन और प्लम्बर की को विविध प्रशिक्षण भी दिया गया है। और प्रशासन द्वारा पंचायतों में कौशल विकास के लिए नल जल प्रबंधन पुस्तिका तैयार की गई है और जिसमें योजना के संचालन की विस्तृत जानकारी है। योजना में स्व सहायता समूहों की महिलाओं द्वारा जल कर वसूली का कार्य किया जा रहा है। इस कार्य से महिलाओं को रोजगार मिला है और वहीं उनके परिवार की आर्थिक स्थिति भी बेहतर हुई है। पंचायतें ग्रामीणों को भूमिगत जल संरक्षण के लाभों के प्रति जागरूकता कर, जागरूक करते हुए इसे सहेजने के तरीके बताया, बता रही है। और शासन प्रशासन के साथ आम लोगों की उत्साहपूर्वक भागीदारी से बुरहानपुर जिले ने देश में अपना परचम लहराया है। चलिए, तो ये भी याद रखिए। ये आप देखिए, 21 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के प्रबंध संचालक गणेश शंकर मिश्रा ने बताया कि मध्य प्रदेश विद्युत वितरण कंपनी देश की पहली सरकारी बिजली वितरण कंपनी है जो व्हाट्सएप पे के माध्यम से ऑनलाइन बिजली बिल भुगतान का अभिनय प्रयास शुरू कर रही है। और इसमें आप देखेंगे प्रबंध संचालक गणेश शंकर मिश्रा ने बताया कि बिजली बिलों के भुगतान में डिजिटल नवाचार को आगे बढ़ाते हुए सुविधाजनक और सुरक्षित भुगतान की दिशा में कंपनी ने उपभोक्ताओं को एक दर्जन से अधिक बिल भुगतान के विकल्प उपलब्ध कराए हैं और इसी कड़ी में व्हाट्सएप पे के माध्यम से एक नया विकल्प उपभोक्ताओं के लिए उपलब्ध हो जाएगा और इस नए तरीके से उपभोक्ता अपने स्मार्टफोन का उपयोग कर अपने घर से ही बिजली बिल का भुगतान कर सकते हैं। और व्हाट्सएप पे एक डिजिटल पेमेंट फीचर है जो यूजर्स को मैसेजिंग ऐप के जरिए पैसे भेजने की सुविधा देता है। यह सुरक्षित और उपयोग में आसान है और लेन देन को पूरा करने के लिए बस कुछ सरल चरणों की आवश्यकता होती है। इसमें उपभोक्ता बिना किसी परेशानी के भुगतान करने के लिए अपने मौजूदा व्हाट्सएप खाते का उपयोग कर सकते हैं, इसे अपने Bank खाते से भी जोड़ सकते हैं। और आप देखेंगे कि जिस उपभोक्ता के पास व्हाट्सएप पे सुविधा नहीं है, वे व्हाट्सएप से गूगल पे, फ़ोन पे या पेटीएम जैसे अन्य यूपीआई मोड के माध्यम से भी भुगतान कर सकते हैं। और इस अभिनव भुगतान पद्धति के लिए किसी अतिरिक्त डाउनलोड या पंजीकरण की आवश्यकता नहीं है। और भुगतान के इस नए तरीके से न केवल उपभोक्ताओं को अपने बिलों का भुगतान करना आसान होगा, बल्कि इससे समय और मेहनत की भी बचत होगी। व्हाट्सएप पे और अन्य ऑनलाइन भुगतान विकल्पों के साथ उपभोक्ताओं को अब अपने बिजली बिलों का भुगतान करने के लिए कैश कलेक्शन सेंटर जाने की आवश्यकता नहीं है। यह एक तेज और कुशल समाधान है जो भुगतान प्रक्रिया को सरल करेगा और उपभोक्ता संतुष्टि में सुधार करेगा। मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी अपने उपभोक्ताओं के लिए व्हाट्सएप चैटबॉट को लागू करने वाली पहली बिजली वितरण कंपनी है और जिसके माध्यम से कोई भी बिजली बिल देख सकता है और भुगतान रसीद शिकायत कर सकता है और स्थिति को का पता भी कर कर सकता है। इसमें ये आप देखिए इक्कीस अप्रैल 2023 की घटना है। मध्य प्रदेश के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि भारत निर्वाचन आयोग ने समाज सेविका थर्ड जेंडर संजना सिंह को मध्य प्रदेश निर्वाचन राज्य स्तरीय आइकॉन नियुक्त किया है। और जो आप देखते हैं कि राज्य में आपका मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग है ना, ये आप देखते हैं आपके जो सरपंच, नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम के चुनाव होते हैं, इनकी देखभाल करता है। और जो आपके विधानसभा चुनाव होते हैं, राज्यसभा के चुनाव होते हैं, लोकसभा के चुनाव होते हैं, इनके लिए भारतीय निर्वाचन आयोग है, election commission of India. Article 324 को पढ़ेंगे ना तो भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में देखने को मिलेगा और सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे उसके। ये आप देख समाज सेविका थर्ड जेंडर संजना सिंह पुष्पा नगर बावड़ी चांदवड़ की रहने वाली हैं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि प्रदेश में निवासरत थर्ड जेंडर मतदाता मतदान प्रक्रिया में अधिक से अधिक सहभागिता निभाएं और इसके लिए थर्ड जेंडर संजना सिंह को राज्य स्तरीय आइकॉन अब बनाया गया है। और याद रहे, संजना सिंह इससे पहले मध्य प्रदेश राज्य एड्स नियंत्रण समिति द्वारा पहली ट्रांसजेंडर ट्रांस ट्रांस मेंटोर चुनी गई थी। वे स्वच्छ भारत मिशन में स्वच्छता अभियान मध्य प्रदेश की पहली थर्ड जेंडर थी जो ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। इसके अलावा संजना सिंह को साल 2017 में डेटॉल स्वच्छ भारत बनेगा भारत लाइव शो में सदी के महानायक अमिताभ बच्चन द्वारा भी सम्मानित किया जा चुका है। किसके लिए? इनके काम के लिए।
अब आप देखेंगे अगली खबर है 24 अप्रैल 2023 को लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभु राम चौधरी की अध्यक्षता में मंत्रालय में हुई राज्य सहायता प्राप्त जन जननीय प्रौद्योगिकी और सरोगेसी बोर्ड की बैठक में यह जानकारी दी गई कि सरोगेसी विनियमन अधिनियम 2021 के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश देश के अग्रणी राज्यों में शामिल है। और बैठक में बताया गया कि अधिनियम में राज्य बोर्ड, जिला समुचित प्राधिकारी, जिला अपीलीय अधिकारी की को अधिसूचित करने संबंधी कार्य करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है। और प्रदेश में अधिनियम की के अधीन चौहत्तर संस्थाओं का पंजीयन किया गया है और इन संस्थाओं में A R T bank, A R T level एक क्लिनिकल, ए आर टी लेवल दो क्लिनिक और सरोगेसी क्लिनिक शामिल है। और अधिनियम में सरोगेसी प्रक्रिया के लिए प्रोसेस फेलो और विभिन्न प्रारूपों के निर्धारण में भी मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है, एमपी पहला राज्य है। अब आप देखेंगे अगली खबर है, हाल ही में मीडिया से मिली जानकारी के अनुसार अफ्रीकी देश नामीबिया से लाकर मध्य प्रदेश के श्योपुर कूनो राष्ट्रीय अभ्यारण्य में रखे गए चीतों के लिए अब गांधी सागर अभ्यारण्य को विकसित किया जा रहा है। और मीडिया की रिपोर्ट की बात माने तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि गांधी सागर अभ्यारण्य को चीतों के लिए विकसित किया जा रहा है और अगले छह महीने में यह बनकर तैयार हो जाएगा। और वन विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि वन्यजीव सलाहकार बोर्ड के अधिकारियों के साथ एक बैठक में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वन अधिकारियों को अगले छह महीनों में गांधी सागर अभ्यारण्य को चीतों के लिए नए घर के रूप में विकसित करने का निर्देश दिया है। और मीडिया की रिपोर्ट में कहा गया है कि गांधी सागर में नामीबिया से लाए गए चीतों के लिए नया निवास स्थान बनाने हेतु शिवराज सिंह चौहान की सरकार की ओर से यह कदम विशेषज्ञों के सुझाव के बाद उठाया गया है। और विशेषज्ञों ने सरकार को सुझाव दिया कि कोनो राष्ट्रीय अभ्यारण्य नामीबिया से लाए गए सभी चीतों के लिए पर्याप्त नहीं है और चीतों के नया घर बनाने के लिए गांधी सागर अभ्यारण्य को विकसित करने में 20 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। और वन विभाग ने राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण से इस संबंध में निर्णय लेने को भी कहा था। चलिए अब अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये 25 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश के नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने बताया कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के निर्देशानुसार मध्य प्रदेश नगर पालिका व्यापार अनुज्ञापन नियम 2023 नियम के क्रियान्वयन को तत्काल प्रभाव से स्थगित कर दिया गया है। और याद रहे, नगरीय विकास एवं आवास विभाग द्वारा 21 अप्रैल 2023 को प्रदेश के नगरों की सीमाओं के भीतर व्यापार करने के विनियमन के लिए मध्य प्रदेश नगर पालिका व्यापार अनुज्ञापन नियम 2023 अधिसूचित किया गया था। और इन नियमों के लागू होने के पहले जिन नगरीय निकायों द्वारा मध्य प्रदेश नगर पालिक निगम अधिनियम 1956 अथवा मध्य प्रदेश नगर पालिका अधिनियम 1961 के प्रावधानों के अनुसार निकाय स्तर पर व्यापार विनियमन के लिए व्यापार अनुज्ञप्ति ट्रेड लाइसेंस जारी करने के लिए शुल्क निर्धारित करके नियम लागू किए गए हैं और यह पूर्वानुमान अनुसार लागू रहेगा। और याद रहे, नवीन नियमों के प्रकाशित होने के बाद विभिन्न नगरों के संबद्ध व्यवसायियों, व्यापार समूहों और निकायों के स्थानीय जनप्रतिनिधियों द्वारा नियमों में विसंगतियों की ओर ध्यान भी आकृष्ट किया गया था इसमें। अब आप देखेंगे कि अगली खबर है इसके बाद, ये 25 अप्रैल 2023 की है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई बैठक, कैबिनेट की बैठक में पन्ना जिले की दो सिंचाई परियोजनाओं, एक आप देखिए रुंज मध्यम सिंचाई परियोजना, दूसरी मझगांव मध्यम सिंचाई परियोजना को पुनरीक्षित स्वीकृति दी गई है। और रुंज मध्यम सिंचाई परियोजना में सिंचाई का क्षेत्र 14,450 हेक्टेयर है। परियोजना के लिए 513 करोड़ बहत्तर लाख रुपए स्वीकृत किए गए हैं। और रुंज मध्यम सिंचाई परियोजना से अजयगढ़ तहसील के सैंतालीस गांवों को 14,450 हेक्टेयर में सिंचाई की सुविधा का लाभ मिलेगा। और इसी प्रकार मझगांव मध्यम सिंचाई परियोजना में सिंचाई का क्षेत्र 1360 हेक्टेयर है। परियोजना के लिए छह सौ तिरानवे करोड़ चौसठ लाख रुपए स्वीकृत किए गए हैं। और मझगांव मध्यम सिंचाई परियोजना से पन्ना जिले के अजयगढ़ तहसील के 38 गांव को 1360 हेक्टेयर में सिंचाई का लाभ भी इससे मिलेगा। क्या होगा? लाभ भी मिलेगा। अब आप देखेंगे ये खबर आपकी 26 अप्रैल की अगली। 26 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने कुशाभाऊ ठाकरे अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर में दो दिवसीय आई सेक्ट राष्ट्रीय संगोष्ठी का उद्घाटन किया है। और संगोष्ठी का आयोजन आत्मनिर्भर भारत के लिए सामाजिक उद्यमिता और कौशल विकास विषय पर आप देखें चर्चा के लिए किया गया है एक तरह से कि इस अवसर पर आई सेक्ट और माइक्रोसॉफ्ट के मध्य सामाजिक उद्यमिता पर पारस्परिक समझौते समझौता किया गया और साथ ही युवा उद्यमियों का सम्मान भी किया गया है। और रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय के कुलपति हैं, कुलाधिपति हैं संतोष संतोष चौबे ने बताया कि मध्य प्रदेश भारत का पहला कौशल विकास विश्वविद्यालय आई सेक्ट द्वारा स्थापित किया जा रहा है और यह संस्थान का छठा विश्वविद्यालय होगा। और उन्होंने बताया कि आई सेक्ट सामाजिक उद्यमिता पर आधारित तीस हजार सैंतीस हजार केंद्रों का सत्ताईस राज्यों में संचालन कर रहा है और केंद्र का मॉडल भारतीय भाषाओं और सोशल कनेक्ट पर आधारित आधारित है और तकनीक के साथ कृषि के क्षेत्र में भी संस्थान द्वारा पहल की गई है इसमें। और आईसेक्ट के सचिव डॉक्टर सिद्धार्थ चतुर्वेदी ने संगोष्ठी की रूपरेखा पर प्रकाश डालते हुए बताया कि संगोष्ठी का आयोजन श्रृंखला में किया जा रहा है और इस तरह आप देखेंगे पंद्रह कॉन्फ्रेंस का आईसेक्ट द्वारा आयोजन किया जाना है। और आप देखेंगे कि संगोष्ठी में बताया गया कि देश में ज्ञान आधारित डिजिटल अर्थव्यवस्था, भविष्य की प्रौद्योगिकी में नवाचार, लॉजिस्टिक्स, रक्षा, अंतरिक्ष क्षेत्र में स्टार्टअप के लिए नए अवसर निर्मित हुए हैं और हरित हाइड्रोजन मिशन को बीस हजार करोड़ रुपए मिल, मिले हैं और पिछले वर्षों में रक्षा निर्यात छह गुना बढ़ा है। कृषि बजट भी एक लाख पच्चीस हजार करोड़ पच्चीस हजार करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। और औषधियों के क्षेत्र में अनुसंधान और नवोन्वेष को बढ़ावा देने के लिए उत्कृष्टता केंद्रों के जरिए नया कार्यक्रम शुरू किया गया है।
और सरकार प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना में कौशल प्रशिक्षण के लिए देश में 30 स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र, 3 कृत्रिम मेधा उत्कृष्टता केंद्र और 5G एप्लीकेशन विकास के लिए 100 प्रयोगशालाएं खोल रही है। और आप देखेंगे कि ये आप लोगों को स्क्रीन पर पिक्चर भी दिखाई दे रही होगी। अगली खबर है ये 26 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राष्ट्रीय जो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है ना, इसमें 27 से 29 अप्रैल तक इंटरनेशनल वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया जाएगा। कहाँ? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में। और इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन प्रदेश में वन की अनुसंधान का एक शतक पूरे होने और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा नर्मदापुरम में 27 मार्च 2022 को की गई घोषणा के अनुरूप किया जाएगा। और अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस में वन्य जीव विशेषण विशेषज्ञ पद्म ए भूषण डॉक्टर आप देखेंगे कि डॉक्टर एच एस पवार सहित दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया के ख्यातिलब्ध वन्यजीव विशेषज्ञ शामिल होंगे। और आजादी के अमृत काल में प्रधानमंत्री के उद्देश्यों के अनुरूप इकोनॉमी और इकोलॉजी की नीति को अपनाते हुए देश के सर्वांगीण विकास के लिए निष्कर्ष निकालना कॉन्फ्रेंस का मुख्य उद्देश्य है। और वन विभाग और राज्य वन अनुसंधान वन्य जीव संरक्षण उभरता परिदृश्य एवं एवं इस भावी रणनीति विषय पर वन्य प्राणी प्रबंधन संरक्षण पुनर्वास और मध्य प्रदेश सहित भारत में एक आदर्श परिस्थितिक संतुलन बनाने के लिए इस क्षेत्र के विशेषज्ञ, शोधकर्ता और पेशेवर चार तकनीकी विषय पर शोध पत्र एवं वक्तव्य प्रस्तुत करेंगे। और इसके साथ ही वन्य प्राणी प्रबंधन, संरक्षण, पुनर्वास जैसे महत्वपूर्ण विषयों पर वर्तमान परिदृश्यों पर गहन मंथन कर भविष्य की रणनीति और नीतियां तय की जाएंगी। कॉन्फ्रेंस वन्यजीव जनसंख्या प्रबंधन, वन्यजीव आवास परिस्थितिकी, वन्यजीव नीति के मुद्दे, चुनौतियों और मानव वन्यजीव संघर्ष और समन उपाय जैसे तकनीकी विषय पर, विषयों पर भी होगी, ये भी देखने को मिलेगा। अब आप देखेंगे कि अगली खबर है 27 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में सात नए जजों की नियुक्ति को लेकर भारत सरकार के विधि एवं न्यायिक विभाग ने आदेश जारी कर दिए हैं। और इससे प्रदेश के हाईकोर्ट में आप देखें जजों की संख्या बढ़कर सैंतीस हो गई है, लेकिन अभी स्वीकृति में आप देखें कि सोलह पद रिक्त हैं, खाली हैं यानी कि। और मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में सात नए जजों की पदस्थापना की गई है और इसमें रूपेश चंद बरसे ने वर्षने और अनुधारा अनुराधा शुक्ला, संजीव सुधाकर कलगांवकर, प्रेम नारायण सिंह, अचल कुमार पालीवाल और हृदय और हर अरविंद कुमार सिंह के नाम शामिल हैं। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में जजों की स्वीकृति पदों की संख्या तिरपन है, जिसमें से आप देखिए वर्तमान में चीफ जस्टिस को मिलाकर तीस जज काम कर रहे हैं। और लंबे समय से हाईकोर्ट में जजों की नियुक्ति की मांग की जा रही थी और इसके बाद उक्त नामों की सिफारिश की गई और राष्ट्रपति की मंजूरी मिलने के बाद विधि एवं न्याय विभाग ने उक्त नामों को हाईकोर्ट जज के रूप में नियुक्त किए जाने किए जाने के आदेश भी जारी किए हैं।
तो मध्य प्रदेश का हाईकोर्ट आप लोग कहाँ देखते हैं? जबलपुर में मुख्य पीठ है और इसकी दो खंडपीठ आप देखते हैं, एक आपकी इंदौर, दूसरी ग्वालियर। 28 अप्रैल 2023 को संस्कृति विभाग की मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी ने 2021-22 में प्रकाशित पुस्तकों पर छह अखिल भारतीय पुरस्कारों और बारह प्रादेशिक पुरस्कारों की घोषणा की है। ये पुरस्कार इस तरह से हैं। ये अखिल भारतीय पुरस्कार हो गए, इसमें पुरस्कार हो गया, रचनाकार हो गया, ये रचना हो गई। मीर तकी मीर पुरस्कार, ये डॉक्टर सफी हिदायत कुरैशी दतिया के हैं, इंची इंची सात फिक्र इनकी रचना है। हकीम कमरूल हसन पुरस्कार, ये आरिफ अजीब अजीज भोपाल के हैं, जावी जाविया ए निगाह है इनकी रचना है। हामिद सईद खां पुरस्कार रसंदा मेहंदी दिल्ली की है और आप देखिए मानसून स्टोर इस इनकी रचना है। सदा इंदौरी पुरस्कार ये बद्रवास्ती भोपाल की है, नाच गान इसकी रचना है। जोहर कुरैशी पुरस्कार रेणु बहल दिल्ली की है, जहान ए आरजू इसके रचना है। इब्राहिम यूसुफ पुरस्कार ये रिजवान उल हक दिल्ली के हैं, खुद खुशी खुद खुशी नामा इनकी क्या है रचना है। और प्रादेशिक अगर हम लोग पुरस्कारों में बात करें तो सिराज मीर खां शहर पुरस्कार ये सऊर सऊर आप देखें आसना बुरहानपुर के इंतजार और कब तक ये इनकी कृति है यानी कि रचना है। बासित भोपाल भोपाली पुरस्कार डॉक्टर आजम भोपाल के हैं, दर्द का चांद बुझ गया। मोहम्मद अली ताज पुरस्कार ये अशोक मिजाज बद्र को मिला है, सागर के हैं, मैं इकाई हूं मैं समाज हूं इनकी रचना है। नवाब सिद्दीकी हसन खां पुरस्कार ये रशीद अंजुम को मिला है, भोपाल के हैं। और आवाज की दुनिया का दोस्त अमीन सयानी। सैरी भोपाली पुरस्कार ये रफीक रफीक रवानी रीवा के हैं, कुछ शेर कुछ कुत आद कुछ गजलें। और कैफे भोपाली पुरस्कार उर्दू शिक्षक रुस्तदा जमील भोपाल के हैं। ये शंभू दयाल सुखन पुरस्कार महेंद्र अग्रवाल शिवपुरी के हैं, रूबरू इनकी रचना है। और ये आप देखते हैं सिफा ग्वालियरी पुरस्कार डॉक्टर वासिफ खान यार बुरहानपुर के मिट्टी डाल पर इनकी कृति यानी कि रचना है। और जा जॉस निसार अख्तर पुरस्कार प्रोफेसर आफाक हुसैन सिद्दीकी के हैं, भोपाल के हैं, उर्दू शायरी में शक्ति मरसिए के लिए। पन्नालाल नूर श्रीवास्तव पुरस्कार ये रियाज आलम मोहम्मदी के लिए जबलपुर के हैं, तजल्लियाते बज वजमे सना के लिए। सूरज कला सहाय पुरस्कार ये खालिदा सिद्दीकी हैं, भोपाल की हैं, गुलाबी गुलाबी शाम के साय। और निदा फाजली पुरस्कार जमील अहमद जमील जबलपुर के हैं, डॉक्टर डा रुबाबी फिक्र हैं। अखिल भारतीय पुरस्कार के रूप में इक्यावन हजार रुपये, बारह प्रादेशिक पुरस्कार में इकतीस हजार रुपये की सम्मान राशि दी जाएगी और यह सभी सम्मान एक राज्य स्तरीय अलंकरण समारोह में दिए जाएंगे। तो ये पुरस्कारों से भी आप देखते हैं कि क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। अगली खबर 28 अप्रैल 2023 को मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग ने लाडली बहना योजना के अंतर्गत आठ विभिन्न बोलियों में गीत लेखन और सांगीतिक रचना के विजेता घोषित किए हैं।
और ये आप देखेंगे हिंदी के लिए ग्वालियर के ब्रजेश यादव को प्रथम, विदिशा के राहुल विश्वकर्मा को द्वितीय और सिंगरौली के अशोक पांडे को तृतीय विजेता पुरस्कार चयनित किया गया है। वहीं बुंदेली बोली के लिए नरसिंहपुर के सुमित दुबे को प्रथम, शिवपुर के गिराज पॉलीवाल को द्वितीय और जबलपुर के निरंजन सिंह प्रदीप सोनी को तृतीय स्थान पर चयनित किया गया है। और प्रतियोगिता में इसी तरह निवाड़ी बोड़ी के लिए खरगोन के अंकुर जोशी को प्रथम, महेश्वर के हरीश दुबे को द्वितीय और खरगोन के यशवंत यादव को तृतीय स्थान के लिए चयनित किया गया है। मालवी बोली के लिए उज्जैन के पंडित हरिहरेश्वर बोद्दार को प्रथम, उज्जैन की डॉक्टर दीप्ति नागर को द्वितीय और नरसिंहगढ़ के महेश राव को तृतीय स्थान चयनित किया गया है। कोरकू बोली में कोई प्रविष्टि प्राप्त नहीं हुई। वहीं बघेली, भदावरी, भीली और गोंडी बोली में प्राप्त गीत और ऑडियो क्लिप में किसी भी प्रतियोगी प्रतिभागी को पुरस्कार योग्य नहीं पाया गया है। और आप देखेंगे कि याद रहे मध्य प्रदेश शासन की लाडली बहना योजना पर आधारित हिंदी सहित प्रदेश की आठ विभिन्न बोली बुंदेली, बघेली, निवाड़ी, निमाड़ी, ए, मालवी, भदावरी, भीली, गोंडी, कोरकू में गीत लेखन और साहित्यिक रचना में प्रतिभागियों से रचनाएं आमंत्रित की गई थी। ठीक है, अगली खबर आप देखेंगे 30 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात के सौवीं एपिसोड प्रसारण कार्यक्रम में मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल और प्रदेश के पद्म पुरस्कार से सम्मानित और मन की बात में उल्लेखित विभूतियों और आमंत्रित गणमान्य अतिथियों के साथ राजभवन में शामिल हुए और मन की बात कार्यक्रम का विशेष आयोजन राजभवन के विशाल सभागार संदीपनी में किया गया है। और इस अवसर पर आप देखेंगे कि राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने मन की बात कार्यक्रम के बाद राजभवन आए प्रदेश के पद्म पुरस्कार से सम्मानितों को स्मृति चिन्ह भेंट की है। पद्म पुरस्कार से सम्मानित विजय दत्त श्रीधर, डॉक्टर जनक पलटा और शांति परमार, रमेश परमार, भूरीबाई, कैलाश मड़वेया शामिल थे। वहीं राज्यपाल ने मन की बात में मध्य प्रदेश के उल्लेखित प्रसंगों से समृद्ध विभूतियों को कार्यक्रम के बाद राजभवन में स्मृति चिन्ह प्रदान किए। इनमें आप देखिए ममता शर्मा, सुभाष जलौदिया, मास्टर तुषार, आसाराम चौधरी, उषा दुबे, अतुल पाटीदार, बबीता राजपूत, रामलोटन कुशवाहा, Arjun Singh, Rohit Sisodia, Rajneesh field director Pench tiger reserve और ज्ञानेंद्र पुरोहित, मोनिका पुरोहित, गीता प्रशांत धावले, भावना डहेरिया और मंजू मंडलोई शामिल हैं। और राज्यपाल ने कार्यक्रम के बाद संदीपनी संदीपनी सभागार में केंद्रीय संचार ब्यूरो द्वारा लगाई गई प्रदर्शनी का उद्घाटन किया। यह प्रदर्शनी आजादी के अमृत महोत्सव, नया भारत बदलता भारत और प्रधानमंत्री की मन की बात में मध्य प्रदेश के उल्लेखित प्रसंगों की विभूतियों की उपलब्धि पर केंद्रित है। और मन की बात कार्यक्रम का प्रथम एपिसोड का प्रसारण 3 अक्टूबर 2014 को किया गया था। और प्रधानमंत्री आप देखते हैं कि मन की बात करते हैं ना, तो उन्हीं की बात हो रही है। इस तरह से आप देखेंगे कि अप्रैल महीने की जो भी घटनाएं थी उनके बारे में एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया है। अगली क्लास में हम लोग मई 2023 में जो भी घटनाएं घटेंगी उनके बारे में भी बात कर लेंगे। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो आप लोग बता सकते हैं। ठीक है, मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ।